गोविंदा अपने ज़माने के सुपरस्टार हैं। उन्हें आज किसी पह गोविंदा अपने ज़माने के सुपरस्टार हैं। उन्होंने कई सारी सुपर हिट्स मूवीज़ भी दी हैं। गोविंदा आज किसी पहचान के मोहताज नहीं है, पर हमेशा ही गोविंदा लाइम टाइम से दूर रहना ही पसंद करते हैं। बहुत ही कम समय ऐसा होता है जब गोविंदा को अवार्ड फ़ंक्शन या फिर किसी रियलिटी शो में देखा जाता हो। गोविंदा मूवीज़ से हटकर अपनी पर्सनल लाइफ को एंजॉय कर रहे हैं, पर वही आपको बता दें कि गोविंदा हमेशा ही अपने SOCIAL MEDIA अकाउंट पर एक्टिव रहते हैं और अपने Fans के ज़रिए अपनी तरह तरह की फ़ोटोज़ और इमोशंस को शेयर कर अपने Fans के साथ कांटेक्ट में रहते हैं। पर आपको जानकर यह हैरानी होगी कि गोविंदा के फ़िल्मों से दूर होने के बाद भी लोग उन्हें ट्रोल और ट्रेंड करना नहीं भूलते। आपको जानकर यह हैरानी होगी कि अभी पिछले कुछ दिनों में ही गोविंदा के नाम पर एक मूवी निकाली गई, जिसका नाम था गोविंदा मेरा नाम। जी हाँ दोस्तों, करण जौहर के प्रोडक्शन में इस मूवी में विकी कौशल के साथ साथ कियारा आडवाणी भी नज़र आने वाली हैं। दोस्तों, इसके विपरीत अगर हम देखें तो गोविंदा को लेकर एक ऐसी अपडेट सामने आई जिसने हर किसी के होश उड़ाकर रख दिए। जी हाँ दोस्तों, एक अपडेट आई कि गोविंदा अब इस दुनिया में नहीं रहे। जी हाँ दोस्तों, गोविंदा काफ़ी हंसमुख किस्म के इंसान है और वो हमेशा ही अपने परिवार के साथ साथ Fans को भी हंसाने की पूरी कोशिश करते हैं। आपको जानकर यह हैरानी होगी कि जैसे ही गोविंदा के इस दुनिया से चले जाने की खबर को मीडिया की सुर्खियों में जगह मिली, Fans अपना आपा खो बैठे और गोविंदा के घर के बाहर जाकर नारेबाजी करने लगे और गोविंदा को श्रद्धांजलि अर्पित करने लगे। जैसे ये खबर गोविंदा और साथ ही भांजे कृष्णा को पड़ी, उन्होंने SOCIAL MEDIA के ज़रिए इस बात का विरोध किया। आपको जानकर यह हैरानी होगी कि गोविंदा की हालत इस वक्त गंभीर बताई जा रही है। गोविंदा वैसे तो किसी नशीली चीज़ का सेवन नहीं करते हैं, पर इसके बावजूद गोविंदा इस वक्त दिल की बीमारी से जूझ रहे हैं। आपको जानकर यह हैरानी होगी कि शायद इसी खबर को Fans ने या फिर हेटर्स ने गोविंदा इस दुनिया में नहीं रहे ऐसी अफवाह कहकर जनता के सामने निकाल दी। दोस्तों, आने वाले वक्त में गोविंदा हष्ट पुष्ट और हेल्दी होकर अपने घर लौट आए, इसके लिए कामना ज़रूर कीजिएगा। कमेंट में आकर hash tag get well soon Govinda लिखना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। इस वीडियो के माध्यम से जो कुछ भी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको दी है वो हमें SOCIAL MEDIA के माध्यम से प्राप्त हुई है। इस बात में कितनी सच्चाई है इसका पुष्टिकरण हमारा चैनल नहीं करता है और ना ही किसी भी तरीके की अफवाहों को फैलाना हमारे चैनल का उद्देश्य है। आपको कीमती समय देने के लिए हमें धन्यवाद।